नमस्कार दोस्तों, NK Monitor चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, हर इंसान के शरीर की बनावट अलग अलग होती है, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष। वैसे तो महिलाओं को हिंदू धर्म में देवी लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है और कहा जाता है जिस घर में महिलाओं को सम्मान नहीं मिलता उस घर में लक्ष्मी का कभी वास नहीं होता। ईश्वर ने वैसे तो स्त्री को बहुत खूबसूरत बनाया है, लेकिन शास्त्रों में स्त्रियों की शारीरिक रचना से जुड़े कुछ ऐसे रहस्य बताए गए हैं जिनके बारे में आपको पता नहीं होगा। स्त्रियों के उन अंगों के बारे में शास्त्रों में बताया गया है जिनका बड़ा होना या लंबा होना उस स्त्री को भाग्यशाली और धनवान बनाता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको महिलाओं के उन्हीं अंगों से जुड़े रहस्यों के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, लंबे बाल। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार जिस महिला के बाल लंबे होते हैं वो बहुत ही भाग्यशाली महिला मानी जाती है। ऐसी महिलाओं को अपने भाग्य से सब सुख और आनंद प्राप्त होता है और यह कभी भी सपनों की दुनिया में नहीं रहती। यह साफ और सुलझे विचार वाली होती हैं। नंबर दो, लंबे कान। दोस्तों, जिन महिलाओं के कान लंबे, ऊपर से चौड़े और नीचे से नुकीले होते हैं, ऐसी महिलाएं काफ़ी भाग्यशाली होती हैं। इनकी उम्र काफ़ी लंबी होती है। ऐसी महिलाएं अपने परिश्रम के बल पर बहुत आगे तक बढ़ जाती हैं। नंबर तीन, लंबी गर्दन। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन महिलाओं की गर्दन सामान्य से थोड़ी लंबी होती है, ऐसी महिलाएं ऐश्वर्य और सुख भोगने वाली होती हैं। ये अपने परिवार के सुख के लिए बहुत कड़ी मेहनत करती हैं और सफल भी होती हैं और उनका दाम्पत्य जीवन काफ़ी सुखमयी होता है। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि भविष्य में आने वाली हमारी सभी वीडियोस को आप आसानी से देख सकें। दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।